Hi all, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, ये है मेरी उषा की फुली ऑटोमेटिक sewing machine. मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगी कि इस मशीन को पावर सप्लाई से कैसे कनेक्ट करते हैं। तो ये है पावर कॉर्ड और ये है प्रेशर फुट। अब इस मशीन के प्लग को इस मशीन के सॉकेट में फ़िट करेंगे। इसको फिट करते समय ये याद रखना है कि जो साथ में छोटा वाला काला स्विच है ये ऑफ मोड में होना चाहिए, ऑन में नहीं होना चाहिए। तो इसको फिट करने के बाद अब ये प्लग को हम इस सॉकेट में डाल देंगे और स्विच ऑन करेंगे। इसके साथ ही ये जो मशीन में छोटा स्विच है ब्लैक, इसको भी ऑन करेंगे। लाइट ऑन हो चुकी है, it means कि पावर सप्लाई मशीन में आ चुकी है। अब इस हैंड व्हील को घुमाते हुए हमें सुई को ऊपर रखना है और इस एक्सटेंशन टेबल को निकालेंगे बाहर। इस हुक को भी इस तरह से नीचे कर देंगे और फिर bobin case का ये जो लैच है इसको होल्ड करते हुए हमें bobin case को बाहर निकालना है। अब इसके अंदर से हम बॉबिन निकाल लेंगे और अब देखते हैं कि इस बॉबिन में कैसे हम थ्रेड फिल करेंगे। तो ये जो हैंड व्हील है इसको हम इस तरह से बाहर करेंगे जिससे कि हमारी निडल की जो मूवमेंट है वो नहीं होगी, प्रेशर फुट फालतू में नहीं चलेगा। तो स्पूल पिन में हमने थ्रेड डाल दिया है और इस बॉबिन वाइंडर गाइड में इस तरह से थ्रेड को लेकर जाएंगे और बॉबिन में थोड़ा सा इस तरह से दो चार बार घुमा के इस बॉबिन वाइंडर स्पाइंडल में इस तरह से रख देंगे और फिर इसको खिसका देंगे राइट साइड में। तो ये अब स्टार्ट करेंगे प्रेशर फुट से और इस थ्रेड पे मैंने फिंगर रख ली जिससे कि उछल उछल के जाए ना थ्रेड इधर उधर। और अब इसमें थ्रेड फिल करना शुरू करेंगे। जब इसमें थ्रेड पूरी तरह फिल हो जाएगा तो बॉबिन जो है वो घूमना बंद कर देगा। इसका मतलब कि बॉबिन फिल हो चुका है। तो बस अब ये हमारा थ्रेड इसमें फिल हो गया है। अब इसको कट करके अलग कर लेते हैं और लेफ़्ट साइड में खिसका के और फिर हम अपना बॉबिन निकाल लेंगे। और जो बॉबिन का जो थ्रेड है वो हमें इस तरह से ऊपर की तरफ धागा ऊपर से दिखाई देना चाहिए, नीचे की तरफ से नहीं। थ्रेड जो है ऊपर होना चाहिए। और अब bobin case में इसको डालेंगे और फिर ये थ्रेड इस छोटे सा जो कट बना हुआ है यहाँ से निकालते हुए इस प्लेट के नीचे से ले जाते हुए और फिर यहाँ इस तरह से बाहर निकाल लेंगे। अब इस थ्रेड को जिस तरह से मैं दिखा रही हूँ उसी तरह से पकड़ के रखेंगे। और अब ये जो आपको लैच उठा के दिख रहा है एक होल, इस होल के अंदर इस एरिया को फिट करना है। अब बस हमारा बॉबिन इसके अंदर फिट हो चुका है। अगर हम थोड़ा सा ऊपर करके देखें तो देखिए ये इस जो ये छोटा सा गोल बना हुआ है इसके अंदर फिट है, बाहर नहीं निकल रहा है। अब इस हुक कवर को हम बंद कर देंगे।
और एक्सटेंशन टेबल को भी हम वापस से उसकी जगह पे फिट कर देंगे। तो फ्रेंड्स, अब हमारा बॉबिन फिल हो चुका है और अब हैंड व्हील को भी हम अंदर प्रेस कर देंगे जिससे कि हमारी स्टिचिंग स्टार्ट हो सके। तो फ्रेंड्स, ये था मेरा आज का वीडियो। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। नेक्स्ट वीडियो में आपसे फिर मिलूंगी। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।